नमस्कार दोस्तों, ConcePT King में आपका स्वागत है। दोस्तों DSSSB की वैकेंसी आउट हुई है, जिसमें साठ बटे तेईस STATISTICAL ASSISTANT की हम वैकेंसी को देखेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट का इसमें डाउट था कि इसकी एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या है। तो चलिए इस वीडियो में हम समझने की कोशिश करेंगे कि एलिजिबिलिटी क्या रहने वाली है STATISTICAL ASSISTANT की। आप देख सकते हैं यहाँ पे उनतीस नंबर पे लिखा है साठ बटा तेईस, ये इसका कोड रहने वाला है, पोस्ट कोड, और इसका नाम है STATISTICAL ASSISTANT। और ये प्लानिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत ये वैकेंसी आई है। और टोटल जो वैकेंसी इसमें देखने को मिलेगी दो सौ चवालीस वैकेंसी इसमें है। तो सबसे पहले हम इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लेते हैं और फिर इसको WXAM PATTERN को समझेंगे कि WXAM PATTERN क्या रहने वाला है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले। तो आप जब इस पीडीएफ को पढ़ेंगे तो यहाँ पर लिखा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और आपको पढ़ना है साठ बटे तेईस, ये देखिए यहाँ पे, और पोस्ट कोड है साठ बटे तेईस। तो आप पढ़ेंगे यहाँ पे, देख सकते हैं आप यहाँ ये दो सौ चवालीस टोटल वैकेंसी है, जिसमें एक सौ ग्यारह अनरिजर्व्ड है, ओबीसी के तिरसठ है, और बाकी जो वीकर सेक्शन है एससी एसटी ईडब्ल्यूएस यहाँ पे सबकी मेंशन है, आप देख सकते हैं। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे देखिए एसेंशियल क्या है, तो post graduate degree in statistics. तो यहाँ पे मांगा है कि पीजी होनी चाहिए आपकी स्टैटिक्स में, तो या लिखा है या आगे ऑपरेशनल रिसर्च या मैथमेटिकल स्टैटिक्स या अप्लाइड स्टैटिक्स। तो आपने देखा है कि पीजी की डिग्री इन्होंने मांगी है, या तो स्टैटिक्स में पीजी की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, या ऑपरेशनल रिसर्च में आपकी पीजी की डिग्री होनी चाहिए, मास्टर होनी चाहिए, या मैथमेटिकल स्टैटिक्स में पीजी की डिग्री होनी चाहिए, या अप्लाइड स्टैटिक्स में। तो ये चार इन्होंने डिग्री बताई है कि इनमें से अगर कोई भी आपके पास एक है तो आप एलिजिबल हैं, ठीक है। या इन्होंने बताया कि अगर आपके पास इन चारों में से कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे और लिखा है या, तो पीजी डिग्री इन इकोनॉमिक्स, अगर आपने इकोनॉमिक्स में पीजी डिग्री की है, या आपने एमए किया है इकोनॉमिक्स से, या आपने एमकॉम किया है इकोनॉमिक्स से, तो तब भी आप एलिजिबल हैं। फिर आप यहाँ देखिए ओब्लिक लगाया या मैथमेटिक्स। कहने का मतलब ये है अगर आपने इकोनॉमिक्स से किया है या मैथमेटिक्स, या आपने एमएससी वगैरह किया है मैथमेटिक्स से, या एमए वगैरह किया है मैथमेटिक्स से, तो आप तब भी एलिजिबल हैं। फिर आप या लिख लगा हुआ है आगे, तो आप पढ़ सकते हैं commerce with statistics as one of subject या पेपर्स इन पोस्ट ग्रेजुएशन या ग्रेजुएशन लेवल। कहने का मतलब यह है कि कॉमर्स की अगर आपके पास डिग्री, अगर आपने एमकॉम किया है या आपने ग्रेजुएशन किया है, तो कम से कम एक साल आपको स्टैटिक्स का पेपर आपने पढ़ा होना चाहिए, या तो यूजी में या पीजी में। यहाँ पे आप इसकी लैंग्वेज को पढ़ सकते हैं।
तो आपने देखा है कि या तो आपके पास पीजी की डिग्री होनी चाहिए एक स्टैटिक्स में, या ऑपरेशनल रिसर्च की होनी चाहिए, मैथमेटिकल स्टैटिक्स या अप्लाई स्टैटिक्स। अगर इन चारों में से कुछ नहीं है आपके पास तो आपके पास इकोनॉमिक्स की पीजी की डिग्री होनी चाहिए या मैथमेटिक्स की, या आपने देख लिया है, या कॉमर्स अगर आपने कर रखी है, एम कॉम वगैरह कर रखा है आपने, तो यूजी या पीजी में आपने स्टैटिक्स को एक सब्जेक्ट के तौर पर पढ़ा हो। नोट में आप भी पढ़ सकते हैं यहाँ पे, the candidates who have pass statistics as one of the papers या सब्जेक्ट्स इंक्लूडिंग क्वांटिटेटिव मेथड्स या टेक्निक्स और कॉस्टिंग एंड स्टैटिक्स या बेसिक स्टैटिक्स या business statistics, introduction to statistics etcetera at graduation या पीजी लेवल आल्सो एलिजिबल। तो दोस्तों ये पहले से एलिजिबल है अगर आपने यूजी या पीजी में एक सब्जेक्ट के तौर पे स्टैटिक्स को पढ़ा है। ठीक है, तो आपने क्वालिफिकेशन ये देख ली है, आप इसको पीडीएफ को डिटेल से पढ़ भी सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि केवल एमकॉम वाले ही इसको भर सकते हैं, अगर किसी ने इकोनॉमिक्स से एमए किया है, पीजी का रखा है तो तब भी भर सकते हैं, मैथमेटिक्स वाला भी भर सकता है इसको, और कॉमर्स वाले तो भर ही सकते हैं क्योंकि वे यूजी और पीजी दोनों में स्ट्रैटेजी पढ़ते हैं, स्टैटिक्स को अच्छे से पढ़ते हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या लिखा है। इसमें लिखा है डिज़ायरेबल एलिजिबिलिटी भी है, आपको नॉलेज ऑफ कंप्यूटर की आपको नॉलेज होनी चाहिए, एक्सपीरियंस आपको कुछ भी नहीं मांगा गया है, यहाँ पे नील लिखा है ये ना। और आप पे स्केल देख सकते हैं, जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको इतना पे स्केल मिलेगा। ठीक है, तो आपने इसमें एलिजिबिलिटी आपने देख ली है, क्वालिफिकेशन, आप इसको अच्छे से पढ़ भी सकते हैं। कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके बताना। तो चलिए इसका हम WXAM PATTERN को देख लेते हैं कि WXAM PATTERN इसका क्या रहने वाला है। तो हम जब इसको नीचे जाएंगे तो पेज नंबर बाईस, ट्वेंटी टू पे लिखा है वन टीयर। तो यहाँ पे आप देखेंगे साठ बटा तेईस, आपको साठ बटा तेईस नाम से ये पोस्ट कोड है, आप ध्यान में रखना है, आपको साठ बटा तेईस को देखना है। और आप देखिए यहाँ पे पेज नंबर बाईस मैंने मेंशन किया है, आप जा सकते हैं। तो वन एग्ज़ाम यानी कि एक टीयर, एक एग्ज़ाम होगा आपका, दो घंटे का एग्ज़ाम आपका होने वाला है, जिसमें दो सौ क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे और दो सौ ही मार्क्स के वे ये क्वेश्चन होंगे दोस्तों। डिस्क्रिप्टिव नहीं होगा, ऑब्जेक्टिव होगा, आपने यहाँ को लिखा है एमसीक्यू। ठीक है, तो यहाँ पे syllabus में क्या क्या पॉइंट्स हैं उनको पॉइंट्स को पढ़ते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो सेक्शन ए, इसमें दो सेक्शन होंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए सौ मार्क्स का होगा आपका और सेक्शन बी भी सौ मार्क्स का होगा। सेक्शन ए में भी सौ क्वेश्चन आएंगे और सेक्शन बी में भी सौ क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे। तो सेक्शन ए में क्या इसमें मतलब रहने वाला है तो आप देखिए, सबसे पहले लिखा है इसमें जनरल अवेयरनेस, आपने देखा है यहाँ पे जनरल अवेयरनेस लिखा है। और फिर जनरल अवेयरनेस में दोस्तों ये आता है हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, जो भी जीएस के सब्जेक्ट्स है, करंट अफेयर वगैरह, तो वो सब कुछ इंक्लूड इसमें जनरल अवेयरनेस में कर लेंगे। ये आपके बीस मार्क्स के होंगे ईच।
जनरल अवेयरनेस आपने देख लिया यहाँ पे, general intelligence and reasoning ability यानी कि जो आपकी रीजनिंग है यहाँ पे वो है, या अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, ये मैथ्स का सेक्शन आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे देखिए टेस्ट ऑफ Hindi लैंग्वेज, यहाँ Hindi आपको देखने को मिलेगी। और यहाँ पर जो पांचवा सेगमेंट है वो आपका इंग्लिश आपको देखने को मिलेगा। इनके पाँच सेगमेंट है आपके सेक्शन ए में, और पाँच सेगमेंट हर सेक्शन आपका बीस मार्क्स का है। तो बीस पंजे सौ, सौ मार्क्स हो गए और सौ ही क्वेश्चन इसमें आपको देखने को मिलेंगे। बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स। तो इस तरह से पाँच सेगमेंट आपके हैं तो सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स आपके ये हो गए हैं। और जो सेक्शन बी रहेगा आपका, यहाँ पे देखिए बहुत ध्यान से इसको पढ़ना है। Objective type multiple choice question on the subject concern लिखा है subject concern as per the qualification prescribed for the post. तो यहाँ पे जो लिखा है इसका कहने का मतलब है कि सौ क्वेश्चन आपके मिलेंगे स्टैटिक्स के, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि आप मैथमेटिक्स से दे रहे हैं तो आपको मैथमेटिक्स से क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेंगे, वहाँ पर क्वेश्चन आपको सौ मिलेंगे स्टैटिक्स के, ठीक है। जो आपके सब्जेक्ट स्टैटिक्स का इसमें जो पेपर होने वाला है STATISTICAL ASSISTANT का, तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आपने देख लिया अच्छे से सेक्शन ए और सेक्शन बी, 200 क्वेश्चन आएँगे 200 मार्क्स के। आप इसको पीडीएफ को पढ़ सकते हैं, Teligram channel में अपलोड कर दूँगा मैं इस पीडीएफ को दोबारा से, ठीक है। अगर कोई भी आपको डाउट हो उससे रिलेटेड तो मुझे कमेंट बॉक्स में जाके बताना, उसका सॉल्यूशन हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। ध्यान रखिए, अपनी पढ़ाई करते रहिए।